नमस्कार, मैं दिति फौजदार, आप देख रहे हैं हमारे साथ the nagari मीडिया। अगर आप गानों के शौकीन हैं और पंजाबी गाने आपको बहुत पसंद हैं तो सिद्धू मूसेवाले का नाम आपने जरूर सुना होगा और ये भी जानते होंगे कि साल 2022 में उनकी हत्या कर दी गई थी। इस पंजाबी सिंगर से जुड़ी अब एक दिलचस्प खबर सामने आ रही है। जी हाँ, सूत्रों की माने तो सिद्धू की मां प्रेग्नेंट है और जल्दी बच्चे को जन्म देने वाली हैं। सिद्धू की मां चरण कौर की डिलीवरी मार्च में होगी और उनकी उम्र अट्ठावन साल है। सिद्धू अपने माता-पिता की इकलौती संतान था। खबरों की माने तो सिद्धू की मां ने आईवीएफ की मदद से गर्भ धारण किया है। भारत में 50 साल तक के नियमों के बावजूद सिद्धू की मूसेवाले की मां अट्ठावन साल की उम्र में प्रेग्नेंट है। इसकी वजह से उन्हें आईवीएफ ट्रीटमेंट भारत से नहीं बल्कि विदेश से लिया है, जहां इस उम्र में भी आईवीएफ से प्रेगनेंसी की अनुमति है। हालांकि चरण कौर बच्चों को भारत में ही जन्म देंगी। फिलहाल वे मेडिकल टीम की निगरानी में है। बता दें कि आईवीएफ से 60, 70, 80 की उम्र में बच्चे पैदा किए जा सकते हैं, लेकिन भारत में के नियमों के अनुसार ऐसा नहीं किया जा सकता। भारत में साल 2021 में प्रेरित किए गए कानून assisted reproductive technology regulation act 2021 के अनुसार महिलाओं को 50 साल की उम्र तक आईवीएफ ट्रीटमेंट से मां बनने की इजाजत है, जबकि पुरुष 55 साल तक ही इस तकनीक से बाप बन सकते हैं। और भारत में आप डिलीवरी करवा सकते हैं अगर आप विदेश में आईवीएफ करवा कर आए हैं। आप ये जानते हैं कि आईवीएफ की प्रक्रिया क्या है। इस ट्रीटमेंट में महिलाओं के एग सेल्स और मेल स्पर्म को मिलाया जाता है। दोनों के संयोजन से भ्रूण तैयार किया जाता है, फिर उसे विकसित होने के लिए वापस महिलाओं के गर्भ में रख दिया जाता है। जहां इस उम्र में महिलाएं मोनोपॉज में कदम रखती हैं, वहीं सिद्धू की मां बच्चे को जन्म देने जा रही हैं। साइंस की दुनिया में ये काफी चौंकाने वाली खबर है, क्योंकि डॉक्टर्स का कहना है कि 35 साल के बाद महिलाओं की मैन्युफैक्चरिंग कैपेसिटी घटने लगती है। ऐसे में अट्ठावन साल की उम्र में मां बनना किसी चमत्कार से कम नहीं है। इसके साथ ही आपको बता दें कि 30 की उम्र में ये 75% रह जाता है और 32 की उम्र में सिर्फ 65% तक ही रह जाता है। साथ ही 40 की उम्र में भी इसे कंसीव करने में सिर्फ 44% की ही उम्मीद रखी जा सकती है। जब आप ओवरी की कार्यक्षमता घटने लगती है और रिप्रोडक्टिव हार्मोन पहले की तरह काम करना बंद कर देते हैं, तब मोनोपोज होता है। ये उम्र बढ़ने का एक प्रतिक्रिया हिस्सा है, लेकिन हर महिला में ये जटिल प्रक्रिया अलग-अलग तरीके से होती है। अधिक उम्र में मां बनने पर प्रेगनेंसी में कोई कॉम्प्लिकेशन और मिसकैरेज जैसे कई सारे अधिक खतरे भी बढ़ सकते हैं। जो महिलाएं 50 के बाद आईवीएफ कराने की सोच रही हैं, उन्हें पहले ही फर्टिलिटी स्पेशलिस्ट से खुलकर बात करनी चाहिए। इस प्रक्रिया को सफल बनाने के लिए मेल पार्टनर के स्पर्म का हेल्दी रहना भी बेहद जरूरी है। ऐसी और जानकारी के लिए बने रहिए हमारे चैनल the nagari मीडिया के साथ। धन्यवाद।